Hello everyone, welcome to this video and welcome to Apna Sapna JRF. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ऐसे स्टूडेंट जिनका ये फोर्थ या फिफ्थ अटेम्प्ट है, यानी CSIR-NET LIFESCIENCE दिसंबर 2024 की अगर बात करें तो ये आपका फोर्थ या फिफ्थ अटेम्प्ट है या फिर इससे ज़्यादा भी हो सकता है। बेसिकली ये वीडियो उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है कि उनको किस तरीके से अब तैयारी करनी है। तो बेसिकली अगर आपकी आंसर की आ गई है या आपको पता लग ही गया है कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, ठीक है, तो इतना आप जान चुके हैं कि june 2024 में सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, तो आप ये डिसाइड भी कर चुके हैं कि आगे तैयारी करनी है या नहीं करनी है। तो अगर आपको सफलता नहीं मिल रही है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपके टारगेट में ही कोई कमी है। हो सकता है कि जिस तरीके से आप उसको अचीव करना चाहते हो उसमें कोई कमी रह गई है। तो फाइंड आउट करना है कि वहाँ तक जाने का जो मेरा तरीका है उसमें क्या कमियाँ हैं कि बाकी का हो जाता है, मेरा नहीं हुआ है, ठीक है। तो इन्हीं कुछ इन्हीं कुछ टॉपिक्स पर मैं बात करने वाली हूँ जिससे कि थोड़ा आपको एक आइडिया हो जाए कि तैयारी अगर स्टार्ट करनी है तो किस तरीके से कर सकते हैं। चलिए तो फिर देखिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ सबसे पहली बात मैं आपको कहूँगी कि अगर आपने सोच ही लिया है कि आपको नेट क्वालिफाई करना है तो अब इस टारगेट को चेंज नहीं करना है, आपको अपना तरीका चेंज करना है। और अगर ये आपका फोर्थ या फिफ्थ अटेम्प्ट है, यानी ऐसा नहीं है कि आपने कुछ पढ़ा नहीं है, ऐसे आप एग्जाम दे के आए हैं, आपने पढ़ा भी है, तो बेसिकली मेरा कहना ये है कि ये क्विट नहीं करना है, लेकिन साथ में कुछ और आप कर सकते हैं। हालांकि इस टॉपिक के बारे में, इस बात के बारे में मैंने पहले भी आपको बताया है, लेकिन फिर से मैं एक बार बता देती हूँ कि यदि आप इसी एग्ज़ाम को टारगेट करना चाहते हैं तो ऐसा नहीं है कि यदि आपका ये फोर्थ या फिफ्थ अटैम्प्ट है तो आप यहीं इसी के बारे में लगातार पढ़ते रहेंगे। आप कुछ और भी कर सकते हैं, जैसे जो आपके अदर एग्ज़ाम्स हैं, अदर जो एग्ज़ाम्स हैं जिनमें सिलेबस लगभग सेम है नेट का, आप उनकी तैयारी भी कर सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल गेट है, जैसे आईसीएमआर है, जैसे डीबीटी है, जैसे आपके सेट के एग्ज़ाम भी होते हैं, आप उनको टारगेट कर सकते हैं। यदि आपको पीएचडी ही करनी है तो आप गेट के थ्रू भी जा सकते हैं, आईसीएमआर के थ्रू भी जा सकते हैं, डीबीटी के थ्रू भी जा सकते हैं, सेट के थ्रू भी जा सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको नेट के थ्रू ही जाना है, ठीक है। तो यदि आप नेट की तैयारी कर रहे हैं तो आप इन एग्जाम्स की भी बिल्कुल आराम से तैयारी कर सकते हैं, कोई बड़ी बात है नहीं, ठीक है। तो नेट की तैयारी भी करते रहिए, साथ साथ इनकी तैयारी भी कीजिए, ताकि डिपेंड ना होना पड़े कि नेट होगा तो ही आगे कुछ कर पाएंगे, नेट नहीं हुआ तो फिर कुछ नहीं है ज़िंदगी में, ठीक है। तो अगर ये चीज़ें साथ में चलती रहेंगी तो ऐसा महसूस नहीं होगा आपको बिल्कुल भी, और कोई दिक्कत नहीं है। ये आपका टारगेट चेंज नहीं कर रहे हैं, आपको पीएचडी करनी है आप यहाँ से भी कर सकते हैं ऑफकोर्स। या फिर आपको अगर ऐसा लगता है कि ठीक है ये एग्ज़ाम भी कर लूँगा मैं, नेट भी कर सकता हूँ, अब मैं फुल टाइम नहीं पढ़ सकता, तो आप बाकी काम कर सकते हैं, आप टीचिंग करा सकते हैं, या फिर आप आपके आसपास आपको कुछ ऐसा लगता है कि कुछ जॉब मैं कर सकता हूँ साथ में, तो आप वो भी कर लीजिए, ठीक है। और टीचिंग अगर आप करा रहे हैं तो इलेवन ट्वेल्थ को आप पढ़ा सकते हैं, इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ा सकते हैं आप, या फिर नीट के लिए भी आप पढ़ा सकते हैं। ये आपको एक तरीके से हेल्प ही करेगा, आपको मतलब इस तरीके से डाउन नहीं करेगा कि आपकी तैयारी नहीं होगी। बेसिकली ये आपको और ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियरिटी करेगा आपकी। अगर आप इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ाते हैं, नीट का अगर आप पढ़ाते हैं, तो थोड़ा सा आपका भी माइंड का पैटर्न चेंज होगा। जो लगातार आप इतने टाइम से पढ़ते आ रहे हैं उसमें भी थोड़ा सा बदलाव होगा और आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर होंगे। तो मेरे प्लीज़ इस बात को थोड़ा समझिएगा। यदि आप इस एग्ज़ाम को अभी भी करना चाहते हैं इतने अटैम्प्ट के बाद भी, तो आपके लिए सबसे बेस्ट तरीका है कि इस एग्ज़ाम पर खाली फोकस ना किया जाए, साथ में कुछ और काम कर लिया जाए, ठीक है। अच्छा, तो सबसे पहले जो आपको सबसे बड़ी दिक्कत आ सकती है रीस्टार्ट करने में, वो होता है डीमोटिवेशन। क्योंकि आपके इतने अटेम्प्ट हो गए हैं तो मन में फिर ये आ जाता है कि क्या मुझसे ये भी नहीं हुआ है। ये कई सारी बातें हैं जो साथ साथ मन में आती हैं कि नहीं हुआ है, मुझसे ही नहीं हो रहा है, मुझसे नहीं होगा, ये कई सारी बातें हैं। तो डीमोटिवेशन होना, मोटिवेशन होना, इस चीज़ को बिल्कुल छोड़ दीजिए कि आप मोटिवेट हो रहे हैं, डीमोटिवेट हो रहे हैं। इस एग्ज़ाम की Preparation के दौरान आपका जो ग्राफ है वो ऐसा नहीं होना चाहिए, आपका ग्राफ ऐसा होना चाहिए, ठीक है। देखो यहाँ डीमोटिवेशन, मोटिवेशन, डीमोटिवेशन, मोटिवेशन, तो ये जो सिस्टम है डीमोटिवेशन होना, मोटिवेट होना, फिर डीमोटिवेट होना, ये ठीक नहीं है। आप इस तरीके से अपनी Preparation को करेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। और कैसे कर सकते हैं, एक रूटीन आप बना लीजिए। अगर आपका एक रूटीन बन गया है, आपको पता है कि आज मुझे क्या पढ़ना है, तो उस मोटिवेशन डीमोटिवेशन का कोई मतलब ही नहीं होगा। तो सबसे पहले आप अपना मंथ का टारगेट बना लीजिए। आप मंथ का टारगेट बना बना लीजिए कि आपको इस महीने में कितना पढ़ना है, कौन सी यूनिट पढ़नी है, क्या रिवाइज करना है, कौन से क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं। मंथ का अपना टारगेट बना लो। और ये तो हुआ है आपका मंथ का टारगेट। फिर अपनी आपको टू डू लिस्ट बनानी है डेली के लिए। और टू डू लिस्ट कैसे बनाओगे, जो आपका मंथ का टारगेट है उसको सामने रख के तब आपको अपनी टू डू लिस्ट बनानी है। मैंने बिल्कुल ऐसे ही किया है और मैं अभी भी ऐसे करती हूँ। सबसे पहले मैं मंथ का अपना टारगेट बना लेती हूँ कि मुझे इस महीने में इतना काम करना है, और फिर जब मैं डेली के लिए अपनी अगले दिन के लिए टू डू लिस्ट तैयार करती हूँ तो जो मेरा मंथ का टारगेट है उसे मैं देखती हूँ कि आ, उसमें मतलब कौन कौन से पॉइंट है जो मुझे करने हैं, उसी के हिसाब से फिर मैं अपने आज के दिन का टारगेट रखूँगी। तो अगर आप भी ऐसे करोगे तो ये जो सिस्टम है ये वाला, ये आपका बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। आपको टाइम ही नहीं मिलेगा कि कब डिमोटिवेट हो रहे हैं कब मोटिवेट हो रहे हैं, क्योंकि आपने अपना रूटीन बना लिया है। आपका मंथ का भी फिक्स है और उस मंथ के हिसाब से ही आप टू डू लिस्ट बना रहे हैं अपने रोज़ के काम करने की। तो बस आपके मन में फिर ये रहेगा कि ये काम पूरा करना है, फिर ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी, ठीक है जी। तो सबसे बड़ी दिक्कत जो आती है रिस्टार्ट करने में वही ये वही बात है, और इसको ओवरकम कर सकते हैं आप अपना फिक्स रूटीन बना करके, ठीक है। दूसरी बात ये है मस्ट डू पार्टी।
आपको पार्ट ए करना ही करना है और ऐसा नहीं कि ठीक है कि एग्ज़ाम होगा उसके दो महीने पहले स्टार्ट कर लेंगे, नहीं, आपको अभी से ही, जस्ट now, अभी से ही अपने पार्ट ए की तैयारी स्टार्ट कर देनी है। जैसे आप बी और सी के लिए काम कर रहे हैं, ऐसे ही आपको पार्ट ए के लिए भी करना है अभी से ही। तो रोज़ आपको फिक्स करना है कि वन आवर के लिए आप अपने पार्ट ए की तैयारी स्टार्ट करेंगे, जिसमें आप अपने टॉपिक्स को पढ़ेंगे, उसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को आप प्रैक्टिस करेंगे, पीवाईक्यूज भी हो सकते हैं और अदर क्वेश्चंस भी हो सकते हैं। और अगर आप दूसरे पेपर की तैयारी करते हैं, जैसे गेट है, आईसीएमआर है, डीबीटी है, उन सभी में भी तो पार्ट ए आता है, तो पार्ट ए को आप ऐसे नेगलेक्ट नहीं कर सकते हो। तो आपको पार्ट ए अब की बार ज़रूर से ऐड करना है और बस डेली आपको वन आवर अपना पार्ट ए के लिए रख लो, जिसमें आप पहले टॉपिक पढ़ लोगे, फिर उसके जितने हो सकते हैं उतने क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे और जितनी बार हो सकता है उतनी बार क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। तो अब आपको अपने रीस्टार्ट में ये ज़रूर बात ऐड करनी है कि आपको पार्ट ए ज़रूर से ज़रूर करना है, बिल्कुल भी इस चीज़ को स्किप नहीं करोगे, ठीक है। थर्ड पॉइंट क्या हो जाएगा, <clears throat> आपको अपने यूनिट्स का नंबर बढ़ाना है, ग्यारह से बारह यूनिट आपको करनी है। और अगर आप कह रहे हैं कि ग्यारह से बारह मैंने पिछली बार भी की थी, तो अगर ऐसी बात है ग्यारह से बारह आपने पिछली बार भी किया था, तो अब आप क्या कर सकते हैं, नए टॉपिक्स पढ़ सकते हैं, न्यू टॉपिक्स आप पढ़ सकते हैं, या फिर जो ऐसे टॉपिक हैं जो इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं उनमें आप और पॉइंट ऐड कर सकते हैं। हो सकता है आपने इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़े हैं लेकिन कुछ चीज़ें आपकी छूटी हैं उसके अंदर, तो वो आप फिर से पढ़ सकते हैं। जैसे जब मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट था तो मैंने प्लांट फिजियोलॉजी पढ़ ली और मुझे ऐसा लगता था कि प्लांट फिजियो में इससे ज़्यादा कुछ है नहीं, जितना हो सकता है मैंने सारा पढ़ लिया है। लेकिन जब मैंने सेकेंड अटैम्प्ट के लिए तैयारी की और मैंने फिर से प्लांट फिजियो को पढ़ना स्टार्ट किया तो मेरी आधी नोटबुक भर गई नए टॉपिक से, जो मुझे लगते थे कि ठीक है हो जाएंगे, ये तो आते हैं, ये नहीं आते, इस तरीके से। तो आपको भी ऐसे ही करना है, अपने जो भी नोट्स है, जो स्टडी मटेरियल है आपका, उसको तो ठीक है रखिएगा, उससे रिवाइज भी कीजिएगा, लेकिन और नए टॉपिक आप ऐड कर सकते हैं। यूनिट्स आप अगर ऑलरेडी ग्यारह से बारह कर चुके हैं तो यकीन मानिए अगर आप ग्यारह से बारह कर चुके हैं और तभी भी आपका अगर नेट नहीं क्वालिफाई हुआ है तो आपने ये जो किए हैं इन पे क्वेश्चन मार्क है, कैसे किए हैं आपने। ग्यारह से बारह यूनिट आपने कर ली हैं, टोटल तेरह होती हैं, तब भी आपका नेट नहीं हुआ, तो ये ग्यारह से बारह आपने किस ढंग से की हैं? तो फिर यही एक बार देखने की ज़रूरत है कि जो ग्यारह से बारह यूनिट आपने की हैं उनमें ऐसी क्या कमी रही है कि इतनी सारी यूनिट करने के बाद भी मैं अपना एग्ज़ाम क्रैक नहीं कर पाया, क्वेश्चन नहीं कंप्लीट हो पाए मेरे। तो ठीक है, यहीं पर आपकी ज़रूर कोई ना कोई कमी रही है। और अगर ये ग्यारह से बारह नहीं है तो सबसे पहला काम ही आपका ये है कि आप इनको ग्यारह से बारह तक लेकर आएँ। और अगर ऑलरेडी ग्यारह से बारह है तो फिर ज़रूरत है आप ये देखें कि कौन से टॉपिक ऐसे हैं जो मिसिंग हैं यहाँ से, जो मैं नहीं कर पाया हूँ और जहाँ से क्वेश्चन आते हैं। तो ये आपका काम रहेगा जब आप रीस्टार्ट करेंगे। तो अगर 11 से 12 नहीं है तो 11 से 12 पर आएंगे, और 11 से 12 ऑलरेडी हैं तो उनमें आपको न्यू टॉपिक ऐड करने हैं या फिर जो टॉपिक आपने पहले से ही कर लिए हैं उनको रिविजिट करने का टाइम है। आप देखें कि कहाँ कमी रही है, किस तरीके से टॉपिक को पढ़ने में दिक्कत आई है। ठीक है जी, ओके। इसके बाद फिर आता है क्वेश्चन प्रैक्टिस। क्योंकि आपका फोर्थ या फिफ्थ अटैम्प्ट है तो मैं ये मान के चल रही हूँ पीवाईक्यूज तो आपने प्रैक्टिस कर ही लिए होंगे, और आपको ये भी दिक्कत है कि पीवाईक्यूज मैंने इतने कर लिए हैं कि मुझे आंसर ही याद हो गए हैं, तो अब पीवाईक्यूज करने का कोई फ़ायदा है नहीं। अगर आपके साथ में ये केस है कि पीवाईक्यूज आप इतने प्रैक्टिस कर चुके हैं कि आपको आंसर याद हो गए हैं, तो अब पीवाईक्यूज करने का तो कोई फ़ायदा है नहीं। अब आपको करना क्या है, जो अदर पेपर की आप तैयारी कर रहे हैं उनके क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, साथ साथ आप टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन ज़रूर ज़रूर करें। क्वेश्चन प्रैक्टिस एक बहुत मस्ट थिंग है जो करनी पड़ती है। तो अगर आप पीवाईक्यूज ऑलरेडी कर चुके हैं तो आप अदर जो एग्ज़ाम हैं उनके क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे, साथ साथ टेस्ट सीरीज़ आप ज्वाइन कर सकते हैं ताकि लगातार क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी होती रहे। शॉर्ट नोट्स नहीं बनाए हैं तो शॉर्ट नोट्स बनाओगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं है तो क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे, रिवीजन रिकॉलिंग का एक नया तरीका ढूंढोगे। इस पर मैं जल्दी ही एक वीडियो बनाऊंगी कि किस तरीके से आपको अपने टॉपिक को पढ़ना है। एक बेस्ट साइंटिफिक मेथड की हेल्प से मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप किसी भी टॉपिक को याद रख सकते हैं एक लंबे समय तक। ठीक है, इस पर जल्दी ही आपको वीडियो मिल जाएगी। तब तक आपका काम है कि जो पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं इन पर सोचिएगा, विचारिएगा, और अभी अपनी जो भी ड्रॉबैक्स आपको लगती हैं कि जून 2024 आपका क्यों नहीं हुआ है, वो अभी आप लिख लीजिए, क्योंकि जैसे जैसे टाइम निकलता है आप अपनी कमियां भूल जाते हैं। आपको लगेगा ठीक है लिख लेंगे लिख लेंगे, लेकिन जैसे जैसे आप बढ़ रहे हैं आगे, वो जो आपकी कमी रही है एग्जाम में वो आपको अभी तो याद है, क्योंकि आप एग्जाम दे के आए हैं, आपकी आंसर की आई है, तो अभी तो आपको पता है कि हाँ ये क्वेश्चन मैंने किस ढंग से किया था, ये क्यों गलत हुआ है, यहाँ मेरी कमी रही है। तो अभी आप लिख लेंगे तो काफ़ी ठीक रहेगा। अगर आप ये कहेंगे कि ठीक है आगे लिखेंगे लिखेंगे, नहीं याद रहेगा आपको। तो अभी अपनी जितनी भी कमियां लगती हैं उनको लिख लीजिए और उस पर काम करना स्टार्ट कर दीजिए। All the very best everyone, और बिल्कुल ध्यान से अच्छे से अपनी तैयारी करो, आपका ज़रूर से नेट क्रैक हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.